एक गाँव में एक आदमी रहता था, जिसका नाम रमेश था। वह हर दिन सुबह अपने घर के पास वाले पेड़ के नीचे बैठकर चाय पिया करता था। उस पेड़ पर एक कौवा भी रहता था, जो अक्सर रमेश की चाय के कप की ओर देखता रहता था। डॉट रमेश ने कई बार कौवे को देखा, लेकिन कभी ध्यान नहीं दिया। एक दिन जब रमेश ने चाय का पहला घूंट लिया, तभी कौवा जोर से काम काम करने लगा। रमेश ने कौवे की ओर देखा और हल्की मुस्कान के साथ कहा, क्या तुम्हें भी चाय पीनी है? मजाक में कहकर वह अपने काम में लग गया। डॉट अगले दिन भी वही हुआ। कौवा फिर से काम काम करने लगा। जब रमेश ने चाय पीनी शुरू की, इस बार रमेश ने सोचा, शायद इस कौवे को सच में कुछ चाहिए। उसने अपनी चाय के साथ कुछ बिस्किट निकालकर कौवे की ओर फेंक दिया। कौवा तुरंत नीचे आया, बिस्किट उठाया और उड़ गया। डॉट यह रोज का सिलसिला बन गया। अब रमेश जब भी चाय पीने बैठता, कौवा पास आता और रमेश उसे बिस्किट खिलाता। धीरे धीरे दोनों के बीच एक अजीब सा रिश्ता बन गया। कौवा रमेश के आसपास मंडराता और रमेश उसे देखते हुए मुस्कराता रहता। एक दिन रमेश बहुत उदास था। उसकी नौकरी चली गई थी और वह चिंतित था कि अब कैसे गुजारा करेगा। उस दिन वह चाय पीने भी नहीं आया। कौवा उसे ढूँढने पेड़ से नीचे उतरा, लेकिन रमेश कहीं दिखाई नहीं दिया। कौवे ने काम काम किया, मानो वह रमेश को पुकार रहा हो। आखिरकार रमेश बाहर आया, लेकिन आज उसके चेहरे पर वह पुरानी मुस्कान नहीं थी। कौवा उसके पास आकर बैठ गया और बिना कुछ बोले उसे देखता रहा। रमेश ने कौवे की ओर देखा और उसकी आँखों में एक अजीब सा सुकून महसूस किया। उसने फिर से बिस्किट कौवे की ओर फेंक दिया और इस बार कौवे ने उसे नहीं खाया। वह बस वहीं बैठा रहा, मानो यह जताने के लिए कि वह रमेश के साथ है, चाहे कोई भी मुश्किल हो।
दो बार खाना वाना नहीं खाते जब जैसे बनते हैं।
उस पल रमेश को एहसास हुआ कि दोस्ती सिर्फ इंसानों के बीच ही नहीं होती, बल्कि जानवरों के साथ भी एक अनकहा बंधन हो सकता है। उसने अपनी उदासी को थोड़ा किनारे रखा और कौवे को देखकर मुस्कुराया। फिर धीरे धीरे रमेश ने खुद को संभाला और नए रास्ते तलाशने लगा। डॉट कौवा और रमेश की यह दोस्ती हमेशा कायम रही। और अब कौवा न सिर्फ बिस्किट के लिए आता था, बल्कि रमेश की खुशी और दुख में भी उसका साथी बन गया था।